Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जियोजीत फाइनेंस के बारे में। तो इस जियोजीत फाइनेंस का रिजल्ट भी देखेंगे, इस बेसिस पे चार्ट पैटर्न भी स्टडी करेंगे। तो हमें अभी इस स्टॉक को क्या करना चाहिए, होल्ड करके चलना चाहिए या तो फिर बाइंग का अपॉर्चुनिटी कुछ बन रहा है या तो फिर सेल करके निकल जाना चाहिए। वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिए, तो इसमें मैं अपना व्यू जरूर बताऊंगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, ये एक वीडियो हमने पोस्ट किया है जो कि बजाज फाइनेंस के बारे में, ये वीडियो जरूर देख लीजिए। जो आप लोग का जो इंतजार था बजाज फाइनेंस में पोजीशन बनाने के लिए, तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा करेक्शन हो चुका है। तो इसमें कौन सा लेवल के ऊपर आपको बिल्कुल नज़र रहना चाहिए, इसमें बिल्कुल डिटेल्स लिए एनालिसिस किया हुआ है, जरूर जाके देख सकते हैं फ्रेंड्स। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर एक बार बोलूँगा कि ये चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। उसके साथ में अगर वीडियो पसंद आता है अपना फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए, ताकि वो भी स्टॉक मार्केट में एक अच्छा सा पोजीशन बना के एक स्टॉक मार्केट में बढ़िया सा गेन कर सकते हैं। जैसे कि आप लॉन्ग टर्म में हो या तो फिर swing trade में हो, क्योंकि हम इंट्राडे एफ एन ओ नहीं करते हैं। तो मैं भी आपको हमेशा अवॉइड करना चाहूँगा कि आपको भी आप भी उसमें इंट्राडे और एफ एन ओ में बिल्कुल आप बिल्कुल इंटरेस्ट मत दीजिए, क्योंकि वहाँ पे जब जब तक आप एक्सपर्ट ना बन जाए तब तक आपको फिर मुश्किल हो सकता है, ठीक है। जब तक सीखेंगे नहीं तो यहाँ से सीख के हम पहले swing trade करेंगे, तो उसके बाद में long term investment करेंगे। जो भी हमारा रिस्क जो है, हमारा रिस्क हमेशा अपना फेवर में रहेगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर हम जियोजीत फाइनेंस के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, ये एक स्मॉल कैप स्टॉक है जो कि 1737 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका अगर आरओसी हम देखते हैं, यहाँ पे 29 का आरओसी है, डेट डेट ऑलमोस्ट 0.15 डेट है। अगर हम प्रमोटर प्लेज की बात करते हैं तो प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे 147 के पास में लाइफ टाइम हाई है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो अभी करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है जियोजीत फाइनेंस का, तो अभी 72.40 पे चल रहा है। तो इस हिसाब से स्टॉक में एक 50% डिस्काउंट में बिल्कुल स्टॉक अवेलेबल है। तो हमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो अभी देखेंगे तो कौन सा लेवल तक हमें लेना चाहिए वो भी बात करेंगे। तो अगर हम स्टॉक का अगर सेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो सेल्स है अभी सितंबर में 127 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है। अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे तो यहाँ पे 40 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट आया है। तो अगर लास्ट सितंबर की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे 109 करोड़ का यहाँ पे सेल्स था, इसी हिसाब से वहाँ पे 32 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट में तो बढ़िया सा एक ग्रोथ बिल्कुल नजर आ रहा है, जो कि 25% का ग्रोथ तो बिल्कुल नजर आ रहा है। 32 करोड़ से 40 करोड़ हो चुका है। तो अगर लास्ट चार क्वार्टर का भी अगर एक बार डाटा हम देखते हैं तो यहाँ पे 473 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है, जो कि सबसे हाईएस्ट सेल्स हुआ है। तो यहाँ पे हम प्रॉफिट की जहाँ तक बात करेंगे तो प्रॉफिट भी एक हाईएस्ट प्रॉफिट आया है। लास्ट चार क्वार्टर में 144 करोड़ का प्रॉफिट आया है, तो प्रॉफिट भी बढ़िया सा ग्रोइंग हुआ है। अगर हम बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट में 598 करोड़ का रिजर्व है। तो इस हिसाब से अगर हम प्रमोटर का होल्डिंग का बात करेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग जो है बढ़िया सा एक होल्डिंग नजर आ रहा है, जो कि प्रमोटर के पास में 62% का यहाँ पे स्टेक है। ठीक है, यहाँ पे एक स्मॉल कैप स्टॉक है, तो इसीलिए यहाँ पे एफआई का होल्डिंग थोड़ा सा कम है, जो कि 1.5 परसेंटेज का एफआई के पास में होल्डिंग है, डीआई के पास में जीरो परसेंटेज होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 36 परसेंटेज का होल्डिंग है। अगर हम लास्ट सेशन का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ट्रेडिंग सेशन में अगर देखेंगे तो यहाँ पे डिलीवरी एक 59 परसेंटेज का डिलीवरी फ्रेंड्स उठाया गया है, जो कि 2 लाख क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है। तो यहाँ पे 1,21,000 का क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है। ठीक है, अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करेंगे तो फ्रेंड्स पहले हम RSI देख लेते हैं। स्टॉक का RSI जो है अभी चल रहा है, RSI 33 पे चल रहा है। फ्रेंड्स अगर आपको पता नहीं कि RSI कैसे हम सेट करते हैं और यहाँ पे Trading View में कैसे हम ट्रेंड लाइन वगैरह ड्रॉ करते हैं, तो उसको आपको देखने के लिए आपको ये चैनल पे ज़रूर जाना पड़ेगा। यहाँ पे जाके आप अगर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में ये दोनों प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट कर लीजिए, आपको बिल्कुल आप एक्सपीरियंस हो जाएगा कि एक्सपर्ट बन जाएगी, जैसे कि Trading View कैसे यूज करते हैं, जीटी ट्रेडर कैसे लगाते हैं, स्टॉक का एनालिसिस कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ अगर यहाँ से आप देखेंगे ना, ये सारे वीडियो आप बिल्कुल समझ सकते हैं। और सारे इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में फ्रेंड्स दे देता हूँ, वहाँ से भी जरूर आप विजिट करके देख सकते हैं, और प्ले कार्ड में भी दे देता हूँ। अगर हम यहाँ पे देखेंगे, देखिए फ्रेंड्स स्टॉक का यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक 100 डे का Moving Average है, जो रेड कलर है ये 100 डे का Moving Average को शो कर रहा है, जो कि सिंपल Moving Average है। और यहाँ पे जो ब्लैक कलर है यहाँ पे 200 डे का Moving Average है। तो अगर हम देखेंगे तो 100 डे का Moving Average को यहाँ पे स्टॉक ने काफ़ी बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, उसके बाद में ब्रेक करके नीचे आ चुका है। तो अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे तो, तो 200 डे का मेजर सपोर्ट के पास में स्टॉक खड़ा है। तो इसका अगर हम सपोर्ट का बात करेंगे तो यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे काफ़ी मंथ से यहाँ पे एक बहुत बड़ा सपोर्ट है। ठीक है, ये तो एक स्ट्रांग सपोर्ट है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, उसके बाद में यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया था, उसके बाद में अभी भी वही सेम रेंज पे तीन कैंडल बना चुका है। यहाँ पे एक बार देखिए, यहाँ पे एक बार बेरिश कैंडल बनाया, उसके बाद में बुलिश कैंडल बनाया, उसी दिन क्लोजिंग करके फिर उसी दिन उन्हें एक बुलिश कैंडल बना लिया, उसके बाद में यहाँ पे भी उसी रेंज पे चल रहा है। तो इस हिसाब से मुझे जो नज़र आ रहा है तो इस हिसाब से ये एक बढ़िया सा लेवल है। ठीक है, अगर आपके पास में कोई स्टॉक इसका अपर लेवल पे बाइंग है तो अभी सेल मत कीजिए, आपको लॉस में सेल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। स्टॉक का प्राइस अभी यहाँ तक जरूर आ सकता है। शॉर्ट टर्म का अगर आप गेन का नज़र रखते हैं तो ये स्टॉक में अगर थोड़ा सा पोर्टफोलियो का एक टू थ्री परसेंट अगर फाइव परसेंट तक इन्वेस्टमेंट करेंगे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको शॉर्ट टर्म में एक 102 का प्राइस बिल्कुल ज़रूर दिखा सकता है, जो कि थ्री मंथ्स के अंदर ये टारगेट अचीव हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि थ्री मंथ्स से अगर फोर मंथ्स हो भी जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि गेन का परसेंटेज भी एक बार चेक कर लीजिए फ्रेंड्स।
आपको एक 41 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर आप अभी इमीडिएट इन्वेस्ट करके चलते हैं इस स्टॉक में, अभी जो आपका बाइंग रेंज रहेगा 72 से लेके 73, ठीक है, बहत्तर से लेके तिहत्तर तिहत्तर का रेंज पे आप बाई कर लीजिए। और ये स्टॉक का जो टारगेट आप रखेंगे 102 तक टारगेट लेके चलिए। इस स्टॉक में आपको 102 का जो प्राइस है ज़रूर देखने को मिल सकता है। ये ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा, ये एक swingtrade में आपको थ्री मंथ्स में ये बिल्कुल कवर हो सकता है। क्यों मैं बोल रहा हूँ थ्री मंथ्स में कवर हो सकता है, देखिए यहाँ पे एक बार लिया था, उसके बाद में यहाँ तक आ चुका था, ठीक है। इसके बाद में अभी अगर यहाँ पे पोजीशन ले रहे हैं तो फिर भी मुझे जहाँ तक लगता है कि थ्री मंथ्स हैं, थ्री मंथ्स में बिल्कुल ये कवर अचीव हो सकता है, क्योंकि एक बार यहाँ तक भी आया था, उसके बाद में अभी यहाँ तक सफ़र तैयार नहीं हुआ है, तो इसीलिए काफ़ी दिन टाइम भी करेक्शन हो चुका है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक का टाइम करेक्शन काफ़ी टाइम लग चुका है, ठीक है। अभी जो है अभी स्टॉक बिल्कुल बिल्कुल भागने वाला है। थोड़ा अभी जैसे मार्केट में कंसोलिडेशन चल रहा है चलेगा तो उस टाइम पे ये सारे स्टॉक में टारगेट अचीव जरूर हो जाएगा, ठीक है। तो आप एक बार खुद का एनालिसिस कर लीजिए, खुद का एनालिसिस के बेस पे बिल्कुल ट्रेड लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कोई भी पोजीशन ले रहे हैं ना तो आपका पोर्टफोलियो का कुछ हिस्सा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैक्सिमम आपका जो इन्वेस्टमेंट है सारे ब्लू चिप स्टॉक में होना चाहिए, स्मॉल कैप स्टॉक में थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, ठीक है। उस हिसाब से पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन करके इन्वेस्टमेंट कीजिए। ऐसा नहीं कि आपको फोर्टी परसेंट का गेन मिलेगा, मैं बोल रहा हूँ थ्री मंथ्स में कवर हो जाएगा, आप सारे अमाउंट यहाँ पे इन्वेस्ट कर देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। तो आपको पोर्टफोलियो को बिल्कुल सेफ रखना है तो लार्ज कैप स्टॉक में भी इन्वेस्टमेंट करना है और स्मॉल कैप में भी इन्वेस्टमेंट करना है। हर एक स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो जहाँ पे वहाँ पे आपको अगर साल में एक थर्टी परसेंटेज का गेन आ सकता है, यहाँ पे एक फिफ्टी सिक्सटी परसेंट का गेन आ सकता है, आपको ओवरऑल एक फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट बन सकता है। एक बढ़िया सा पोर्टफोलियो में आपका गेन देखने को मिल सकता है, ठीक है। मैं आपको ये थ्री मंथ्स का टारगेट दे रहा हूँ, ऐसा भी हो सकता है थ्री मंथ्स में टारगेट अचीव ना हो, उससे पहले हो जाए, ऐसा भी हो सकता है फोर मंथ्स सिक्स मंथ्स भी लग जाए, ठीक है। स्टॉक मार्केट है, ऐसा कोई गारंटी नहीं है, राइट। तो इसी हिसाब से आप बिल्कुल पोजीशन बना सकते हैं। कंपनी कोई बुरा नहीं है, फाइनेंशियल कंडीशन भी बहुत अच्छा है। अगर आपके पास में ये स्टॉक कहीं अपर लेवल पे है, आप बाइंग करके रखे हुए हैं, इसमें बने रहिए, आपको अपना प्राइस जरूर देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।